हर साल जन्वरी का महिना काफी इवेंटफुल होता है। इस महिने 14 जन्वरी के आसपास उत्तर से दक्षिम तक और पूरब से पश्चिम तक देश भर में त्योहारों की रोनक्र होती है। इसके बाद देश अपने गणतंत्र उत्सवक भी बनाता है। इस बार भी गणतंत्र दिवस समारों में अनेक पहलों की काफी प्रस्वसा हो रही है। जेसल मेर से पुलकित ने मुझे लिखा है कि 26 जन्वरी की परेड के दोरान करतव्य पत्का निर्मान करने वाले स्रमिकों को देखकर बहुत अच्छा लगा। कानपूर से जया ने लिखा है कि उन्हें परेड में सामिल जाकियों में भारतिय संस्कृत के विविन्द पहलूओं को देखकर आनन्दा आया। इस परेड में पहली बार हिस्सा लेने वाली विमेन, केमल राइडर्स और सियार पियप की महला टुकडी भी काफी सरहना हो रही है। साथियोत देहरादून के वत्सल जी ने मुझे लिखा है कि 25 जनवरी का मैं हमेशा इंतजार करता हूँ क्योंकि उस दिन पद्म पुरसकारों की गोश्रा होती है। और एक प्रकार से 25 तारिक के शाम ही मेरी 26 जनवरी के उमंग को और बढ़ा देती है। जमिनी स्थर पर अपने समरपण और सेवा भाव से उपलब्ती हासिल करने वालेों को पीपर्स पद्म को लेकर भी कई लोगों ने अपनी भावनाई साजा की है। इस बार पद्म पुरसकार से सम्मानित होने वालों में जनजातिय समुदाएं और जनजातिय जीवन से जुड़े लोगों का अच्छा खासा प्रत्रीदीत रहा है। जनजातिये जीवन शहरों की भागदोर से अलग होता है। उसकी चनोतियां भी अलग होती है। इसके बावजूत जनजातिये समाज अपनी परंपराओं को सहजने के लिए हमेशा तपर रहते हैं। जनजातिये समुदाएं जिसे जुड़ी चीजों के सवरक्षन और उनपर रिसर्च के प्रयास भी होते हैं। ऐसे ही टोटो, हो, कुई, कुवी और मानडा जैसी जनजातिये भाषाओं पर काम करने वाले कई महनुभाओं को पद्मप्रस्कार मिले हैं। यह हम सभी के लिए गर्व की बात है। धानी राम टोटो, जानुमसी सौय और वी रामक्रिष्ण रेडी जी के नाम अब तो पुरा देश उनसे परिचित हो गया है। सिद्धी, जारवा और उंगे जैसे आदी जनजाति के साथ काम करने वाले लोगों को भी इस बार सम्मानित किया गया है। के समुदाएं हमारी धर्ती, हमारी विरासत का अभिन्य हिस्सा रहे हैं। देश और समाज के विकास में उनका योगदान बहुत महत्मपूरा है। उनके लिए काम करने वाले व्यक्तित्वों का सम्मान नई पीडी को भी प्रेरित करेगा। इस वर्ष पद्म पुरसकारों की गुंज उन इलाकों में भी सुनाई दे रही हैं जो नकसल प्रभाविक धुआ करते थे। अपने प्रयासों से नकसल प्रभाविक छेत्रों में गुम्राई वकों को सही राह दिखाने वालों को पद्म पुरसकारों से सम्मानित किया गया है। इसके लिए काकेर में कुमाजी खुणे को भी यह सम्मान मिला है। इसी प्रकार नौर्थ इस्ट में अपनी संस्कृति के सम्मानित किया गया है। साथियों इस बार पद्म पुरसकार चे शम्मानित होले वालों में कई ऐसे लोग सामील हैं जिनोंने संगीत की दुनिया को सम्रद्त किया है। कौन होगा जिसको संगीत पसंद न हो हर किसी की संगीत की पसंद अलग लग हो सकती है लेकिन संगीत हर किसी के जीवन का हिस्सा होता है इस बार पद्मपुरसकार पाने वालों में बो लोग है जो संतूर बम्हुम द्वीतारा जैसे हमारे पारंपारी बाद्य यंत्र की धुन बिखेरने में महारत रखते हैं गुराम मुहमत जाच मुवासू पाउं सिह्म बोर कुरकानाउं मुनी बंकटपा और मंगल कांती राय ऐसे कितने ही नाम है जिनकी चारों तर्प चर्चा हो रही है साथियों पद्म पुरस्कार पाने वाले अनेक लोग हमारे बीच के वो साती हैं जिनोंने हमेशा देश को सर्वोपरी रखा राष्ट प्रथम के सिध्धान के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया वो सिवाभाव से अपने काम में लगे रहे और इसके लिए उन्हें कभी किसी पुरस्कार के आशा नहीं की वो जिन के लिए काम कर रहे हैं उनके चहरे का संतोश ही उनके लिए सबसे बड़ा एवाड़ है ऐसे समर्पित लोगों को सम्मानित करके हम देशवाचियों का गवरो बढ़ा है मैं सभी पद्मपुरस्कार विजयताओं के नाम भले यहां नहीं ले पाऊं लेकिन आपसे मेरा अगर जुरूर है कि आप पद्मपुरस्कार पाने वाले इन महनुभाओं के प्रेरत जीवन की विशे में विश्तार से जाने और औरों को भी बताएं